अच्छा, अभी हम सबको पता है कि Dengue बहुत ज़्यादा फैल रहा है इंडिया में, ठीक है। और दिल्ली में क्या हो रहा है कि घर घर जाके ये चेक किया जा रहा है कि किसी के घर के आसपास पानी तो नहीं जमा है या किसी के घर के अंदर कूलर में पानी तो नहीं जमा है। तो ये सब चेक करने की क्या ज़रूरत है, है ना। मच्छर तो कहीं से भी आ सकते हैं, क्यों है ये चेकिंग क्यों हो रही है? और जिस घर में ऐसा स्टैगनेंट वाटर, स्थिर पानी मिल रहा है, उनके खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है, ठीक है। तो पहले तो हम मॉस्किटो के लाइफ साइकिल को देख लेते हैं कि क्यों ऐसा किया जा रहा है, उसके बाद हम Dengue के बारे में भी डिस्कस करेंगे। देखो, मॉस्किटो जो होता है, जो मादा मच्छर होती है, वो पानी में अंडे देती है, समझ रहे हो। कहीं भी अगर स्थिर पानी है तो वो मच्छर उस पानी में अंडे दे देगी और एक आध नहीं देगी, पूरी लाइन बना के देती है, समझ रहे हो। तो पहला तो प्रोसेस होता है अंडे देने का, ठीक है। अंडे वो पानी में दे दी, अब अंडा पानी में चला गया। उसके बाद लार्वा स्टेज आता है। लार्वा मतलब वो अंडे में से बाहर निकल आता है, ठीक है। बच्चा उसका जो है वो अंडे में से बाहर निकल आता है और क्या करता है, पानी की जो सतह होती है, जो पानी की सतह दिख रही है, वहाँ पर जाके वो चिपक जाता है। उसका जो ऊपर का पोर्शन होता है वो हवा की तरफ रहता है ताकि वो एयर ले सके ब्रीदिंग के लिए, ठीक है, ताकि वो सांस ले सके। वहाँ पे वो ऊपर में चिपक जाता है। उसके बाद आता है प्यूपा फॉर्म। प्यूपा फॉर्म में वो नॉर्मल रहता है। एक एडल्ट मच्छर बनने से पहले, एक एडल्ट मच्छर बन के उड़ने से पहले प्यूपा फॉर्म आता है। लार्वा के बाद लार्वा कौन सा फॉर्म होता है, जो पानी की सतह में ऐसे चिपका हुआ रहता है, थोड़ा सा मुंह उसका बाहर रहता है ताकि वो हवा से सांस ले सके। उसके बाद प्यूपा बनता है। प्यूपा के कुछ समय बाद वो बन जाता है एडल्ट मच्छर और वो उड़ के चला जाता है। इसीलिए बोलते हैं कि बिल्कुल भी पानी कहीं पर भी जमा है तो उसको जमा मत रहने दो, कूलर में हो चाहे कहीं पर भी हो, घर के बाहर नाले में, ये सब पानी जमा मत रहने दो, क्योंकि मच्छर पानी में ही अंडे देते हैं और पानी में ही वो सांस लेते हैं। उसके बाद जब उसके बच्चे बड़े होते हैं तब वो बाहर आके उड़ते हैं, ठीक है। अंडा पानी में ही फूटता है मच्छर का, इसीलिए बोला जाता है कि Dengue जो है वो घर में जो आसपास में जमा पानी है उससे बहुत ज़्यादा फैलता है। अब देखो Dengue होता क्या है, मच्छर के बारे में तो आप जान लिए हो, ठीक है। अगर आपसे कोई अगर पूछे कि क्यों भाई, क्यों बोला जाता है कि स्टैगनेंट वाटर को, जमा पानी को मत जमा मत होने दो, फेंक दो, तो ये कारण होता है उसका, ठीक है। अब Dengue क्या होता है, Dengue अभी बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो Dengue क्या होता है, Dengue को ब्रेक बोन फीवर भी कहते हैं, ठीक है। इसको डैंडी फीवर भी कहते हैं। ये Dengue fever के अलग-अलग नाम है। ये जो फीवर है ये ज़्यादातर ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कंट्रीज़ जो है वहाँ पर होती है, ठीक है। ये होता कैसे, देखो एक मच्छर होती है जिसका नाम होता है Aedes aegypti mosquito, female mosquito होती है, सीधी सी बात है। इसके काटने से ये फैलता है। इसके काटने से dengue virus हमारी बॉडी में आ जाता है और ये वायरल इन्फेक्शन हमको हो जाता है, ठीक है। कभी भी मेल मॉस्किटो से ये सब नहीं होता है, ये सारा जो होता है फीमेल मॉस्किटो से होता है इंसानों में। क्यों? क्योंकि मेल मॉस्किटो प्लांट्स से जीवित रह सकते हैं, लेकिन फीमेल मॉस्किटोज़ को ब्लड की ज़रूरत पड़ती है। ब्लड चूसती हैं फीमेल मॉस्किटो, ठीक है, मेल मॉस्किटो नहीं करते ऐसा कुछ भी। तो जितनी भी मच्छरों की बीमारियां हैं वो फीमेल मॉस्किटो से ही होती है। और ये जो मॉस्किटो है ये जीका वायरस भी फैलाती है, चिकनगुनिया भी फैलाती है, ये एडिस इजिप्टी मॉस्किटो, ठीक है, एडिस इजिप्टी मॉस्किटो ही है जो Dengue, चिकनगुनिया, जीका वायरस ये सब फैलाती है। ये एक ही मॉस्किटो का काम है, ठीक है। तो Dengue fever भी इसी से होता है। हमारी बॉडी में ये वायरस जो है ये चला आता है, उसके बाद हम भयानक तरीके से बीमार हो जाते हैं और इसके कारण डेथ भी हो सकती है। Dengue से क्या होता है, बॉडी के जो प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स होते हैं वो कम होते जाते हैं, ठीक है। और दुनिया भर में Dengue के हज़ारों लाखों केसेस आते हैं जिनमें कई सारे मौतें भी हो जाती है। अब इंडिया में भयानक तरीके से नॉर्दर्न स्टेट्स में Dengue फैल रहा है, ठीक है ना, कई केसेस हो गए हैं। और Dengue के सिम्टम्स क्या है, अगर आपको हो जाता है, किसी को भी हो जाता है, तो इसमें क्या होगा, बहुत ज़्यादा सर में दर्द होगा, बॉडी के जॉइंट्स में और मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन होगा, उल्टी आने, उल्टी आएगी आपको, ठीक है, जैसे ऐसा लगेगा जैसे उल्टी होने वाली है, उल्टी होती भी है बहुत ज़्यादा। फिर रैशेज़, बॉडी में रैशेज़ आने लगेंगे, ग्लैंड्स जो है वो आपके फूलने लगेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है Dengue में और एकदम इंसान जो है एकदम कमज़ोर हो जाता है। Dengue होने के बाद जब आदमी रिकवर भी कर जाता है ना, फिर भी उसको पूरी तरीके से, अ, अपने फॉर्म में आने के लिए, मतलब पूरी तरीके से हेल्दी दिखने के लिए बहुत टाइम लग जाता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ख़त्म कर देता है इंसान को, अंदर से बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर देता है, क्योंकि ब्लड प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं इससे, ठीक है। और दिल्ली में तो लगभग हर साल ही सुनने को मिलता है कि Dengue फैल रहा है, इसीलिए घर घर में जाके, अ, वहाँ पर चेकिंग की जाती है कि किसी के घर में गंदा पानी तो नहीं जमा है, और जमा होता है तो उसके लिए एक्शंस भी लिए जाते हैं, ठीक है ना। तो अभी भी हो रही है चेकिंग, इसीलिए हो रही है क्योंकि स्टैगनेंट वाटर में मैंने आपको बता ही दिया मच्छर अंडे देते हैं, उससे फिर बाहर आते हैं और वहीं आसपास में ही वो फैल जाते हैं, ठीक है। अब जहाँ से उसका जन्म हुआ है सबसे पहले तो वो वहीं पे उड़ के घुसेगा ना, समझ रहे हो बात को। तो इसीलिए Dengue जब फैलता है तो जो जमा पानी है उसको बोलते हैं फेंक दिया करो, ठीक है, उसको जमा नहीं रहने देना है। तो आपके घर के आसपास भी अगर कहीं पानी जमा है तो प्लीज़ उसको या तो आप निकलने का रास्ता बना दें, और कूलर वगैरह में तो पानी जमा रखे ही नहीं, ठीक है। तो ऐसे होता है Dengue, हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया है। मच्छर का लाइफ साइकिल क्या होता है वो भी हमने डिस्कस कर लिया है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.